आज का जो हमारा टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि युवाओं के लिए जो इस समय रोजगार की तलाश में हैं उनके लिए है, क्योंकि कुछ रोजगार के लिए युवा थे जो उत्तर प्रदेश में पुलिस भर्ती की परीक्षा का इंतजार कर रहे थे। हालांकि वो समय तो आया, लेकिन वो समय आके भी उनके लिए एक नाखुश करने वाला समय था। हालांकि यूपी पुलिस सिपाही भर्ती आने वाली थी, लेकिन जो है इसके चक्कर में Paper Leak हो गया। कि होते ही हैं कुछ गिरोह होते हैं, कुछ ऐसे जो है तत्व होते हैं ना जो नहीं चाहते कि कोई भी चीज आसानी से अच्छे से हो। सिपाही भर्ती में एक धांधली का मामला सामने आया तो उसके खिलाफ जो है काफी तरीके से उत्तर प्रदेश पुलिस हो गया, वहाँ के सीएम हो गए और वहाँ के एडीजी हो गए, इन सभी ने मिलकर संगठन बना के कई सारे गिरोह का भंडाफोड़ किया है। और देखते हैं कि इसमें क्या पूरा मामला है, कहाँ तक मामला पहुंचा है, दोबारा परीक्षा होगी या परीक्षा रद्द कर दी जाएगी। काफी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इसकी तलाश में हैं कि काफी चैनल देख रहे हैं, काफी सोशल मीडिया पे वीडियोस देख रहे हैं कि पेपर आगे होगा कि नहीं होगा, क्योंकि भर्ती काफी बड़े लेवल की है, साठ लाख अभ्यर्थियों के कह सकते हैं एक भविष्य का सवाल है। तो देखते हैं क्या है इसमें वीडियो में।
पुलिस सिपाही भर्ती Paper Leak मामले में yogi सरकार ने बड़ा फैसला किया है। पुलिस भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष रेणुका मिश्रा ने जांच समिति बनाई है। एडीजी अशोक कुमार सिंह की अध्यक्षता में आंतरिक जांच समिति बनाई गई है और ये समिति Paper Leak की शिकायत, पेपर छपाई में गड़बड़ी, पेपर देरी से पहुंचने, सनी लियोनी के एडमिट कार्ड मामले की जांच करेगी। जांच रिपोर्ट में मिली जानकारियों के आधार पर आगे कार्रवाई होगी। इससे पहले उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर रविवार को लिखा था कि प्रारंभिक जांच में पाया गया कि अराजक तत्वों द्वारा ठगी के लिए टेलीग्राम की एडिट सुविधा का प्रयोग कर सोशल मीडिया पर Paper Leak संबंधी भ्रम फैलाया जा रहा है। बोर्ड एवं यूपी पुलिस इन प्रकरणों की निगरानी के साथ इनके सोर्स की गहन जांच कर रहा है। उधर बलिया के पुलिस अधीक्षक देवरंजन वर्मा ने बताया कि पुलिस ने चौदह लोगों को गिरफ्तार कर तीन गिरोहों का भांडाफोड़ किया है। वर्मा का दावा है कि वो पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में धांधली की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने बताया कि पकड़ा गया अभय कुमार श्रीवास्तव, जो कि सुल्तानपुर जिले में स्वास्थ्य विभाग में लैब टेक्नीशियन है, जबकि फतेह बहादुर राजभर मध्य प्रदेश के कटनी जिले में वन विभाग में सिपाही।
अच्छा,
उनके अनुसार पुलिस ने तीन अन्य लोगों को भी गिरफ्तार किया, जो कि दूसरे अभ्यर्थियों के स्थान पर परीक्षा दे रहे थे। गोंडा जिले में पुलिस ने बिहार के नालंदा जिले के एक व्यक्ति सहित करीब तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। गोंडा के पुलिस अधीक्षक विनीत जायसवाल ने बताया कि बिहार के नालंदा जिले के कुंदन कुमार चौधरी को शनिवार शाम स्थानीय पुलिस की मदद से जिले के नवाबगंज कस्बे में एक परीक्षा केंद्र से गिरफ्तार किया गया। उनके अनुसार वो सिपाही भर्ती के लिए मनकापुर थाना क्षेत्र के तन्मय सिंह की जगह परीक्षा दे रहा था। उन्होंने बताया कि पुलिस ने रविवार को तन्मय और उसके सहयोगी गोंडा जिले के धानेपुर थाना क्षेत्र निवासी हरेंद्र कुमार को भी गिरफ्तार कर लिया।
हरेंद्र सिपाही भर्ती का अभ्यर्थी भी है। वहीं जायसवाल के मुताबिक इन दोनों अभ्यर्थियों का नालंदा जिला निवासी कुंदन से छह लाख रुपए में सौदा तय हुआ और वो शनिवार को दूसरी पाली में नवाबगंज के एक परीक्षा केंद्र पर तन्मय के स्थान पर परीक्षा दे रहा था और रविवार को गोंडा शहर के एक अन्य केंद्र पर उसे हरेंद्र के स्थान पर परीक्षा देनी थी। हालांकि उससे पहले ही दोनों अभ्यर्थियों को गिरफ्तार भी कर लिया गया। जायसवाल ने बताया कि इन तीनों के खिलाफ नवाबगंज थाने में मामला दर्ज किया गया है। अधिकारियों ने कहा कि पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों के स्थान पर परीक्षा देने और धोखाधड़ी करने के आरोप में पिछले दो तीन दिनों में पूरे उत्तर प्रदेश में 120 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया है।
तो ये था पूरा मामला। जैसा कि आपने देखा कि इसमें बताया गया कि उत्तर प्रदेश ही नहीं, मध्य प्रदेश हो या, या बिहार हो, इसके तार काफ़ी लंबे जगहों से जुड़ते हैं, काफ़ी कई राज्यों से जुड़ते हैं। हालांकि जो है एडीजी एडीजी जो हैं उनके तत्वाधान में काफ़ी सारी जांच छानबीन चल रही है, जिसमें कह सकते हैं चौदह लोगों की गिरफ्तारी हुई है, जिसमें से तीन गिरोह हैं और उसमें भी जो है अभी भी जांच चल रही है। और उसमें देखना है कि योगी आदित्यनाथ की तरफ से क्या एक्शन लिया जाता है या पुलिस फोर्स की तरफ से जो है क्या परीक्षा के लिए क्या किया जाता है। हालांकि इसमें इस वीडियो में ये तो बताया गया कि कितने लोग गिरोह थे, कहाँ-कहाँ से शामिल थे, उसमें से कुछ अभ्यर्थी भी थे जो खुद यूपी पुलिस की भर्ती की परीक्षा देने वाले थे। कह सकते हो कि उन्होंने बस ऐसे ही फॉर्म भरा होगा भर्ती के लिए, क्योंकि उनका जो है मंतव्य तो कुछ और था, Paper Leak करने का था। अब इसकी जांच चल रही है अभी, और साथ ही साथ सनी लियोनी की एक फोटो थी, उसके खिलाफ भी जांच चल रही है। जो फोटो कह सकते हैं कि एडमिट कार्ड था जिसमें सनी लियोनी की फोटो थी और उनका नाम था, तो उसके खिलाफ भी जांच चल रही है। और देखते हैं कहाँ तक ये जांच पहुंचती है और इसका क्या मामला आगे बढ़ता है। अभी फिलहाल इसमें जो है जांच चल रही है, धीरे धीरे देखें। और इस मामले में अभी तक तीन जांच होनी है और ये तीनों जांच जो है पुलिस भर्ती बोर्ड की जो अध्यक्ष हैं रेणुका मिश्रा और जो है एडीजी अशोक कुमार की अध्यक्षता में ये चीजें होने वाली हैं। इसमें से जो पहली जांच की जाएगी वो पहली जांच है पेपर छपाई में जो गड़बड़ी की गई है, और दूसरी जा, जांच है कि Paper Leak की शिकायत, और तीसरी जांच है पेपर में देरी से पहुंचने पर और सनी लियोनी के एडमिट कार्ड का जो ये मामला है, इन सभी मामलों पर जो है जांच की जाए। आगे देखते हैं क्या होगा कि पेपर रद्द किया जाता है या फिर कोई और फैसला लिया जाएगा इस पे, क्योंकि छात्रों का काफी इस पे काफी कह सकते हैं कि उनका इंतजार है, उनका भविष्य इस पर निर्भर करता है। तो आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि क्या होना चाहिए और इसमें सरकार को कैसा एक्शन लेना चाहिए? क्योंकि मेरा जो मेरा जो अगर पर्सनल मानूं तो कि इस मामले पे जो है बोर्ड की गलती है। अगर देखा जाए तो अगर कोई नेता जो है कहीं किसी दूसरे पार्टी में जाता है तो कुछ भी होता है, अगर दूसरे पार्टी में भर्ती लेता है या कुछ भी करता है तो बहुत सारी पुलिस फोर्स होती है, बहुत पूरी सुरक्षा चाक चौबंद होती है। लेकिन जब बच्चों का मामला आता है, पेपर का मामला आता है, तो उसमें ये चीजें जो है ना थोड़ी गड़बड़ी कर दी जाती है, सुरक्षा चूक की जाती है। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, इसको भी उतना ही सीरियस लेना चाहिए जितना बाकी चीज़ों को सीरियस लिया जाता है। तो आपकी क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। और हमारे जो इस नया चैनल है आरटी रिएक्शन को, इसको आप सपोर्ट कर सकते हैं सब्सक्राइब करके, लाइक करके एंड शेयर करके। मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।